तो अब हम लोग सीखेंगे factor. तो चलिए आठ का factor निकालना सीखते हैं। तो आठ का factor निकालने के लिए आठ हम लोग लिख देंगे यहाँ पर, और एक लाइन इस तरह से वर्टिकल और एक लाइन हॉरिजॉन्टल ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमें देखना है कि सबसे छोटा टेबल कौन है जिसके टेबल में ये आठ आता है। तो सबसे छोटा टेबल दो होता है, ठीक है। तो दो के टेबल में देखेंगे आठ आएगा या नहीं, ठीक है। अगर दो के टेबल में नहीं आएगा तो फिर देखेंगे तीन के टेबल में, तीन के भी टेबल में नहीं आएगा तो देखेंगे पांच के टेबल में। तो दो के टेबल में आठ आ जाता है, तो दो के टेबल में आठ आता है तो किस तरह से लिखेंगे यहाँ पे देखिए, ये तो हमें पता हो गया कि दो के टेबल में आता है। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दो का टेबल कितनी बार पढ़े तो आठ आ जाएगा, वो नंबर यहाँ पर लिखेंगे। तो दो का टेबल यानी दो का पहाड़ा हम लोग चार बार पढ़ते हैं तो आठ आ जाता है, तो चार लिख देंगे यहाँ पर। ये पहला स्टेप हो गया कंप्लीट, ठीक है। अब देखिए, अब हमारे पास आठ नहीं है, अब हमारे पास है चार। अब वही काम चार के साथ करेंगे कि चार किसके टेबल में आता है, तो चार दो के टेबल में आता है तो दो लिखेंगे यहाँ पर, और दो के टेबल में कितनी बार में चार आता है तो दो बार में आता है। तो ये दूसरा स्टेप हो गया। अब देखते हैं, यहाँ देखिए, अब यहाँ पे आ गया दो, दो खुद के टेबल में आता है तो दो का पहाड़ा कितनी बार पढ़े कि दो आ जाए, तो दो एकम दो, ये हो गया कंप्लीट। अब लास्ट में हम लोग इसको लिख देंगे आठ इक्वल बराबर का साइन दे देंगे। उसके बाद देखिए ये सारे दो को एक साथ लिख देंगे गुना का साइन दे दे करके, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा दो गुना दो और गुना दो, ये देखिए तीन बार आया है, दो दो दो, और एक को नहीं लिखेंगे, ठीक है। ये तब तक करते रहेंगे जब तक के यहाँ पर एक ना आ जाए। तो हम लोग यहाँ पे तीन स्टेप में एक ले आए हैं, तो यहाँ पे लिख दिए दो गुना दो गुना दो। आप चाहे तो इसको दो का पावर तीन भी लिख सकते हैं या यहीं पे छोड़ सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर है सोलह, सोलह हम लोग लिखेंगे यहाँ पर, उसी तरह से एक लाइन और दूसरा लाइन ड्रॉ कर दिए। फिर हमें दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि सोलह आ जाए, तो दो का पहाड़ा अगर हम लोग आठ बार पढ़े तो आ जाएगा सोलह, ठीक है। ये हो गया कंप्लीट। अब आ गया यहाँ पे आठ। अब हमें दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि आठ आ जाए, तो दो का पहाड़ा हम लोग पढ़ेंगे चार बार तो आ जाएगा आठ, ठीक है। अगला अंक हमको चार मिला।
दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ेंगे कि चार आ जाए, तो दो का पहाड़ा हम लोग दो बार पढ़ेंगे तो आ जाएगा चार, और ये है लास्ट। अब दो का पहाड़ा हम लोग एक बार पढ़ेंगे तो दो आ जाएगा, दो एकम दो। अब यहाँ पर एक आ गया है, यानी कि अब भाग नहीं लगेगा। तो चलिए इसको लिख देते हैं। यहाँ पर लिखेंगे सोलह, उसके बाद बराबर का साइन देंगे, उसके बाद जितनी बार दो आया है उसको लिख देंगे। तो यहाँ पे आया है चार बार, तो दो गुना दो गुना दो और गुना दो, और इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं दो का पावर चार। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर है चौबीस, तो हम लोग लिख देते हैं चौबीस। लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें देखिए अब दो का पहाड़ा, दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि चौबीस आ जाए। तो आप इस तरह से समझिए कि दो एकम दो और दो दूनी चार, ठीक है, दो एकम दो और दो दूनी चार, यानी कि चौबीस को अगर हम दो से भाग दे तो हमें बारह मिलेगा। या ऐसे कि दो को कितना से गुना किया कि चौबीस आ जाए, तो दो को हम लोग बारह से गुना करेंगे तो चौबीस आ जाएगा। फिर हमें आ गया बारह, अब हम लोग इसमें दो से भाग देंगे तो दो से यानी कि दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि बारह आ जाए, तो दो का पहाड़ा अगर हम लोग छह बार पढ़े तो आ जाएगा बारह। फिर इसमें दो से भाग लगेगा तो लिखेंगे दो और दो तिया हो जाएगा छह। अब इसमें दो से भाग नहीं लगेगा तो हम लोग लिखेंगे तीन, तीन एकम तीन। अब हो गया है ये कंप्लीट। उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे चौबीस, चौबीस लिखने के बाद इक्वल का साइन देंगे। उसके बाद दो देखिए तीन बार आया है तो लिख देंगे दो गुना दो गुना दो, और तीन आया है एक बार तो तीन लिख देंगे यहाँ पे। आप चाहे तो यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं आंसर, या फिर इसको लिख सकते हैं दो का पावर तीन और गुना तीन। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर देखिए तीस है तो हम लोग तीस लिखेंगे, लाइन ड्रॉ कर दिए। उसके बाद दो से भाग देंगे इसमें, तो दो का पहाड़ा हम लोग अगर पंद्रह बार पढ़े तो पंद्रह तीस आ जाएगा, पंद्रह बार पढ़ेंगे दो का पहाड़ा तो ठीक है। फिर अब देखिए यहाँ पर ये दो से अब नहीं लगेगा, तो अब हम लोग देंगे इसमें तीन से। तीन का पहाड़ा हम लोग पांच बार पढ़ेंगे तो आ जाएगा पंद्रह। अब आ गया यहाँ पे पांच, जो कि पांच खुद के टेबल में आता है, पांच एकम पांच, ठीक है। लास्ट में अब हम लोग इसको गुना करके लिख देते हैं। यहाँ पर लिखेंगे तीस और बाकी जो भी नंबर आया है दो तीन पांच, इसको इसी तरह से लिख देंगे, दो गुना तीन और गुना पांच। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला नंबर है चालीस, तो चालीस लिखेंगे यहाँ पर। अब इसमें हम लोग दो से भाग देंगे, तो दो का पहाड़ा कितनी बार पढ़े तो चालीस आ जाए, तो दो का पहाड़ा पढ़ेंगे बीस बार तो आ जाएगा चालीस। फिर हमें दो से ही भाग देना होगा क्योंकि ये दो से भाग लगेगा।
तो दो का पहाड़ा अगर हम लोग पढ़े दस बार तो आ जाएगा बीस। फिर देखते हैं दो से अभी भी लगेगा तो दो का पहाड़ा पढ़ेंगे पांच बार, दो पंचे होता है दस। अब आ गया यहाँ पे पांच, तो पांच का पहाड़ा पढ़ेंगे, पांच एकम पांच। अब हो गया ये कंप्लीट। अब इसको गुना में लिख देंगे, लिखेंगे यहाँ पर चालीस बराबर का साइन दे करके दो आया है तीन बार तो लिखेंगे दो गुना दो गुना दो, और पांच आया है एक बार तो लिखेंगे पांच एकम पांच, यानी पांच एक बार लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद फिर दो का पहाड़ा यानी कि दो यहाँ पे तीन बार आया है तो दो का पावर लिख देंगे तीन और पांच लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे साठ है तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे साठ। लाइन ड्रॉ करने के बाद दो से इसमें भाग देंगे तो दो का पहाड़ा हम लोग अगर तीस बार पढ़े तो आ जाएगा साठ। फिर हमें दो से देना होगा, दो का पहाड़ा पंद्रह बार पढ़ेंगे तो आ जाएगा तीस। अब ये दो से नहीं जाएगा तो अब इसको हम देंगे तीन से, तो तीन पंचे होता है पंद्रह, यहाँ पर लिखेंगे पांच। अब देंगे इसको पांच से, पांच एकम पांच। अब हो गया कंप्लीट, तो इसको लिख देंगे, यहाँ पे लिखेंगे साठ, इक्वल का साइन देने के बाद लिखेंगे दो गुना दो, दो दो बार आया है, तीन आया है एक बार तो लिखेंगे तीन, और पांच आया है एक बार। इस तरह लिख सकते हैं, या इसको आप ऐसे लिख सकते हैं दो का पावर दो गुना तीन और गुना पांच। अगला अंक है सत्ताईस, इसमें दो से भाग नहीं लगेगा। तो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किसी नंबर को देख करके कैसे पता करें इसमें दो में इसमें दो से भाग लगेगा या नहीं, ठीक है। क्योंकि ये नंबर सब छोटा है इसलिए हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन अगले वीडियो में कितना ही बड़ा नंबर हो आप देख करके बता सकते हैं दो से भाग लगेगा या फिर तीन से या फिर पांच से। तो चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ पर लिखेंगे सत्ताईस, उसके बाद लाइन ड्रॉ करने के बाद ये तीन के पहाड़ा में आता है, तो तीन का पहाड़ा कितनी बार पड़ेगी सत्ताईस आ जाए तो नौ बार। तीन का पहाड़ा जब हम नौ बार पढ़ेंगे तो आ जाएगा सत्ताईस। अब ये है नौ जो कि तीन के पहाड़ा में आता है, तो तीन तिया होता है नौ। अब आ गया यहाँ पे तीन, तो लिखेंगे तीन एकम तीन। यहाँ पर लिखेंगे सत्ताईस, इक्वल का साइन देने के बाद तीन जितनी बार आया है उसको यहाँ पर लिख देंगे, या आप चाहे तो इसको लिख सकते हैं तीन का पावर तीन, ठीक है। अब यह है लास्ट क्वेश्चन, तो चलिए समझ लेते हैं इसको भी। यहाँ पर है नब्बे, तो नब्बे हम लोग लिखेंगे, उसके बाद लाइन ड्रॉ करने के बाद इसमें दो से भाग देंगे, तो दो का पहाड़ा अगर हम लोग पैंतालीस बार पढ़े तो आ जाएगा नब्बे। अब इसमें दो से भाग नहीं लगेगा तो देंगे तीन से, तो पंद्रह का पहाड़ा अगर हम लोग तीन बार पढ़े तो आ जाएगा पैंतालीस, या तीन का पहाड़ा पंद्रह बार पढ़े तो आ जाएगा पैंतालीस। अब पंद्रह है, इसमें भी तीन से भाग लगेगा, तीन का पहाड़ा अगर हम लोग पांच बार पढ़े तो आ जाएगा पंद्रह, और यहाँ पे आ गया पांच, तो अब हम लोग पढ़ेंगे पांच एकम पांच, ठीक है। अब फाइनल में हम लोग लिख देंगे नब्बे बराबर का साइन देने के बाद लिख देंगे दो गुना तीन गुना तीन और गुना में पांच।
या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं दो गुना तीन का पावर दो और गुना पाँच। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.